हाई फ्रेंड्स वेलकें चानल फैट कनेशा तो दोस्तो शेनिवार के दिन जिया दोस्तो शेनिवार के दिन भगवान शेनिदेव को समर पितोता है तो दोस्तो इस दिन आप स्रीप एक रुपई का सिक्के का जी है दोस्तो एक रुपए सिक्क्य का उपाई करते हैं तो आपके जिवन से सारी परिशानी सारे दुखतर्द मिट सकते हैं शनी महाराज के क्रिपा पंच सकती है तो दोस्तो देर कीजबात की शेनिवार के दिन दोस्तो एक रुपे सिक्क्य का ये उपाई आवश्य करें इससे आपकी किस्मत जम केगी और दोस्तो आपके हर रुपे काम पूर्ण होगे आपकी आर्थिक तंगी दूर हो सकती है दोस्तो आपके नवक्री व्यापार में आरे याड़ चने हमेशे क्लियर दूर हो सकती है तो दोस्तो देर की इस बात की शेनिवार के दिन ये एक रुपे सिक्के का उपाई आवश्य करें तो दोस्तो इसे पूर मेरी चैनल को सब्सक्राइब आवश्य करें बेल आइकान प्रेस करके अल बटन पर क्लिक चरूर करें तो चलो शुरुआत करते हैं उपायों से दोस्तो यो तो शेनिवार को शेनिदेव की आरतना करना और उन्हें सरसों का तील चड़ना शूब माना जाता है दोस्तो मगर सावन के शेनिवार को कुछ खास उपाय करने से दोगुना लाब मिल सकता है इससे शेनिदोस से चुटकरा मिलने के समयत भाग्योनिती भी हो सकती है तो दोस्तो आईए जानते हैं दोस्तो सावन के महने में शेनिवार की ये खास उपाय तो दोस्तो सावन के मेने में शिव जी की पुजा करने से वेक्ति को पुन्य की प्राप्ति होती है अगर इस पवित्र महा के शेनिवार को शिवलिंग पर कच्चे चावल चड़ाए तो आर्थिक तंगी तूर हो सकती है अगर कोई बिमार है तो सावन के शेनिवार को गाय के शुद्दगी से शिव जी का अभिशेक करे शिव जी का अभिशेक करे इसे वेक्ति को जल्दी स्वास्त लाप होता है दोस्तो सावन की शेन्यवार को काले तिल का धान करने और शेव जी को तील अरपित करने से दुखो से चुटकारा मिल सकता है दोस्तो सावन के शेनिवार को शहत से भगवान शिव का अविशे करने से शेनी दोस से छूट कारा मिलता है तो दोस्तो अवशे करना चाहिए दोस्तो शेनी मंदिर में काले कपड़े का दान करने से शेनी दोस से मोक्ती मिल सकती है तो दोस्तो ये चीज अवश्य करें सावन की शेनिवार को भगवान शंकर के पंचाक्षरी मंतर का चाप करने से भूलेनेत और शेनिदेव की क्रिपा प्राप्त हो सकती है तो दोस्तो अवश्य करें शेनिवार के दिन पीपल के पेड़ पूर जल चड़ाने और साथ बार परिक्रमा करने से शेनिपीडा से चुटकरा पाया जा सकता है तो दोस्तो सुक सम्रुद्धी की रुद्धी के लिए सावन के दिन यानि की शेनिवार के दिन शिव अंदिर में जोग का दान अवश करे इसे आपको बहुत बड़ा लाब होगा दोस्तो सावन के शेनिवार के दिन यानि की शेनिदेव को एक बान में लोहे की किल जिया दोस्तो एक लोहे की किल काले तील और एक रुपई का सिक्कार रख कर चड़ाए दोस्तो इसे शनीदोश तूरोगा ज्या दोस्तो फिर से सुनो दोस्तो सावन की शेनिवार को शेनिदेव को एक पान में लोहे का कील, काले तील और एक रुपई का सिकार रख कर चड़ाई इसे शेनिदोश दूरोगा तो दोस्तो ये उपई बहुती असरदार है, इसे करने से तुरंट आपको इसका रेजल्ट देखने को मिलेगा, यानि कि जो भी अर्चन आपकी है वो तुरंट सौल हो सकती है, जिया दोस्तो ये बहुती अच्छा सा उपई है, ये उपई आवश्य करें, इससे आपको त्व दोस्तो ये उपई करने से आपकी सारी समस्या खत्म हो सकती है, तो दोस्तो ये उपई आवश्य करें, दोस्तो आपके वीडियो कैसे लगा, अच्छा लगा हो, तो लाइक चेर और कमेंट शरूर कीजिगा, और कमेंट बॉक्स में, ओम शांशे ने चराइनमा आवश्य लि